Welcome back, this is Today's Wits and I am your Tanvi ma'am. पढ़ाना शुरू करने से पहले आप लोग के लिए मेरे पास एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। जितने भी स्टूडेंट्स नॉन LU से हैं उनके लिए 1 मंथ क्लास चलती है और जितने भी स्टूडेंट्स LU से हैं उनके लिए 1 मंथ क्लास और 4 मंथ क्लास दोनों चल रही हैं। साथ ही साथ जो मेजर वाले बच्चे हैं उनके लिए हमारे पास दोनों पेपर्स के PDF available हैं। तो अगर नॉन LU हो चाहे आप LU के हो, अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए क्लासेस से रिलेटेड या नोट्स से रिलेटेड, PDF से रिलेटेड, तो आप हमें WhatsApp करके, आपको नंबर दिख रहा होगा, आप WhatsApp करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ओके, चलिए अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। आज हम पढ़ेंगे the barbers trade union. ये एक shortstory है जो कि Mulk Raj Anand जी ने लिखी है। Mulk Raj Anand जी की बायोग्राफी मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ चैनल पे। अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिख रहा होगा, आप वहां जाके क्लिक करके बायोग्राफी पढ़ सकते हैं। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि पहले आप बायोग्राफी पढ़ के आइए, उसके बाद shortstory पढ़िए, ताकि और क्लियर हो। Because अगर कोई राइटर कोई राइटअप लिखता है, कोई अपना वर्क लिखता है, तो उसमें कहीं ना कहीं उसकी लाइफ जो है वो दिखती है, ठीक है, या उस पर्टिकुलर टाइम पे उस रीजन में जहाँ का वो है, उस कंट्री में जो कुछ भी चल रहा होता है वो उसके राइटअप पे दिखता है। तो इसीलिए मैं यही सजेस्ट करूंगी कि पहले आप लोग बायोग्राफी देख के आइए एंड then फिर shortstory पढ़िए। ओके, चलो अब हम पढ़ाना शुरू करते हैं। Mulk Raj Anand जी का एक कलेक्शन आया था 1985 में, the barber trade unions and other stories, उसी की ये एक स्टोरी है। और इसकी जो सेटिंग है वो एज यूजुअल मालगुदी में हुई है। मालगुदी एक जो टाउन था उनका, फिक्शनल टाउन जो उन्होंने क्रिएट किया था, उनकी मोस्टली स्टोरीज उसी के अराउंड रिवॉल्व करती हैं। ओके, चलिए अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। Among the makers of modern India, यानी कि मॉडर्न इंडिया को बनाने में चंदू को सर्कल करिए। This is the first character of the story जिसके बारे में हमें पता लगता है। Chandu, the barber boy of our village, ये उनके विलेज में एक बार्बर बॉय होता है, उसका नाम होता है Chandu, has a place which will be denied him unless I press for the recognition of his contribution to history. Mulk Raj Anand ji ये कह रहे हैं कि चंदू हमारे विलेज का एक बार्बर था, उसका जो प्लेस था मॉडर्न इंडिया को बनाने में वो लोगों को नहीं समझ में आता अगर मैं ये रिकॉग्नाइज नहीं कराता कि उसका कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है हिस्ट्री में, तो उसका जो कंट्रीब्यूशन है, जो उसने कंट्रीब्यूट किया है मॉडर्न इंडिया को बनाने में, वो समझ में नहीं आता किसी को। बेसिकली वो ये कहना चाह रहे हैं कि आगे आपको मैं इसी बारे में बताऊंगा कि चंदू का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है और कैसे कंट्रीब्यूशन रहा है। Because Chandu was a barber. Modern India से यहाँ मतलब सिर्फ मॉडर्न इंडिया से यानी जो डेवलपमेंट होते हैं स्ट्रक्चरल बेसिस पे उनसे नहीं है, मॉडर्न इंडिया से यहाँ पे सोच से भी मतलब है, ठीक है, कि लोगों की सोच नहीं बदलती, लोगों की सोच वैसी ही रहती जैसे पहले थी। अगर चंदू ने अपना कंट्रीब्यूशन नहीं किया होता। अब चंदू ने कैसे कंट्रीब्यूट किया है वो हम आगे स्टोरी पढ़ेंगे तो हमें पता लगेगा। Chandu's peculiar strange, okay, Chandu's peculiar claim to recognition rested, to tell the truth on an exploit of which he did not know the full significance. एक राइटिंग मैनर होता है, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग मैनर, ओके, वो यहाँ पे यूज किया गया है। इसको अब आप ऐसे पढ़ो तो ज्यादा क्लियर होगा। Chandu's peculiar claim to recognition rested on an exploit of which he did not know the full significance to tell the truth. क्या मतलब हुआ इसका कि चंदू का जो एक क्लेम था ना, एक अपने रिकॉग्निशन को पाने के लिए, ठीक है, कि उसको भी लोग रिकॉग्नाइज करें, वो कहीं ना कहीं रुक गया था। क्यों रुक गया था? क्योंकि जिस टाइम ये लिखी गई है उस टाइम पे जो बार्बर का मतलब क्या हुआ, ऑब्वियसली लोअर कास्ट, तो उस टाइम पे जो लोअर कास्ट लोग थे ना, उनको उतना रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता था, उनकी उतनी महत्व नहीं थी, वो अनटचेबिलिटी में आते थे उस वक्त, छुआछूत माना जाता था, ये सारी चीजें थी ना, ये सारी सोच जो है उस टाइम पे चल रही थी। तो एक्सप्लॉइट का यहाँ पे वही मतलब है कि उन लोग के साथ जो दुर्व्यवहार होता था, जिसका पूरा सिग्निफिकेंस उसको पता भी नहीं था कि आखिर उसके साथ ऐसा हो रहा है तो वो क्यों हो रहा है, तो वो अगर चाहता भी ना कि वो कुछ बोले, कुछ सच बताए कि सच है क्या, तो वो नहीं बता सकता था। क्यों नहीं बता सकता था? क्योंकि उसको पूरा कॉन्सेप्ट ही नहीं पता था ना, उसको ये पता ही नहीं था कि उसके साथ ऐसा ट्रीटमेंट कर क्यों रहे हैं, just because he is an lower caste human being, सिर्फ इस वजह से कर रहे हैं। तो ये चीज, इसका सिग्निफिकेंस नहीं पता था, इसका बैकग्राउंड पता ही नहीं था कि ऐसा हो क्यों रहा है। बट then, लेकिन फिर, unlike most great men of India today, ध्यान से देखिएगा, मेन लिखा हुआ है, MEN, MAN नहीं लिखा है, मेन मतलब पीपल से है यहाँ पे, ठीक है, men is a plural form of man. Unlike most great men of India today, he had a very exaggerated notion of his own importance. Very exaggerated notion, notion का मतलब आइडिया, यानी कि यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जैसे बाकी सारे लोग हैं इंडिया में, सेम ऐसे ही उसको अपनी इम्पोर्टेंस का बहुत ज्यादा आइडिया था कि वो कितना इम्पोर्टेंट है as a human being for nation.
Though he shared with them a certain native egotism which was sometimes disconcerting and sometimes rather charming. लेकिन मतलब उसको पता था कि उसकी कितनी इंपॉर्टेंस है, लेकिन फिर भी यहाँ पे जो he shared with them, यहाँ पे जो them आया है वो उसके विलेज पीपल के लिए आया है, ठीक है, जिनके लिए वो सर्विस करता था, जिनको वो सर्विस देता था, यहाँ पे देम उनके लिए आया है। क्या कह रहे हैं कि उन लोगों के साथ वो एक नेटिव इगोटिज्म शेयर करता था। इगोटिज्म बेसिकली आपने देखा होगा कि कुछ लोग होते हैं, उनके जब सामने जाओ आप तो दे वर लाइक मतलब एकदम मेंटेन, और उनको देख के ही लगेगा कि they are self obsessed people, okay, थोड़ा लगता है वो चीज। यहाँ पे वही कह रहे हैं कि जो उसका नेटिव इगोटिज्म था, मतलब जो इसका ये सेल्फ ऑब्सेशन था खुद को लेकर के, वो कभी कभी तो डिस्टर्बिंग महसूस करवाता था मतलब सामने वाले पर्सन को, लेकिन कभी कभी वो चार्मिंग भी लगता था। It depends upon situation, okay. इसको ऐसे समझो कि आप किसी फॉर्मल मीटिंग में जा रहे हो तो वहां पे आप फॉर्मल नहीं रह सकते, वहां पे आपको सेल्फ ऑब्सेशन और थोड़ा वहां पे आपको सेल्फ ऑब्सेशन और थोड़ा कॉन्फिडेंस वो सब दिखाना पड़ता है, शो करना पड़ता है। आप ऐसे लुरु झुरू नहीं रह सकते वहां पे। वहां पे अगर बाई चांस आपका कोई जानने वाला आ गया, इनफैक्ट तब भी आपको उसके साथ ट्रीट करते वक्त भी फॉर्मल बिहेवियर कंटिन्यू रखना पड़ता है, because that is a formal place, right. तो it depends upon situation. किसी किसी को उसका ये जो पर्सनैलिटी थी ये अच्छी लगती थी, किसी किसी को डिस्टर्बिंग लगती थी, मतलब लोगों को लगता था तो ज्यादा ही भाव खाते हैं, वैसा वाला, ठीक है, ज्यादा ही बन रहा है, वैसा वाला scene. I knew Chandu ever since the day when he wore a piece of rag in the middle of his naked, distant belied body. Distant अलग है, बिलीड अलग है, ओके। डिस्टेंट बिलीड बॉडी मतलब ऐसा शरीर जिसमें पेट निकला हो, देखा होगा ना लोगों का पेट निकला होता है, उसको बोलते हैं distant belied body. Mulk Raj Anand ji कह रहे हैं कि मैं चंदू को तब से जानता हूँ जब से वो अपनी नेक बॉडी को एक सिर्फ राग के पीस से, यानी एक बोरे के कपड़े से कवर करता था। उतना बुरा वक्त जब उसका चल रहा था, मैं तब से उसको जानता हूँ। एक और चीज, I knew Chandu ever since, what does this shows कि ये जो shortstory है ये फर्स्ट पर्सन पर्सपेक्टिव से लिखी गई है। यहाँ पे देखो आई का यूज हो रहा है, यानी कि जो नरेटर है वही स्टोरी को बोल रहा है, वही स्टोरी सुना रहा है। ओके, ये ध्यान रखने वाला है, तो वो ध्यान रखने वाला है कि यहाँ पे first person point of view से स्टोरी जो है वो नरेट की जा रही है। And when we wallowed together in the mere of the village lanes. Wallowed का मतलब होता है, देखा होगा कि गाँव में ना छोटी छोटी लेन होती हैं जिसमें पानी भर जाता है बरसात में, थोड़ा मड वड होता है, कीचड़ टाइप का हो जाता है, तो उसमें छोटे बच्चे जो होते हैं वो रोल किया करते हैं, खेला करते हैं। तो उसी वो जो रोल करने की जो वर्ब होती है उसकी वर्ब कहलाती है वेलोट। रोल करने को हम मड में वेलोट बोलते हैं। Playing at soldiering, shopkeeping और clerking and other little games which we invented For the delectation pleasure of our two slaves and our mothers, who alone of all the elders condescended to notice us. अब इस पैराग्राफ में Mulk Raj Anand जी बताते हैं कि मैं चंदू को तब से जानता था जब वो अपनी बॉडी को सिर्फ एक बोरे के छोटे से पीस से कवर करता था और जब हम साथ में खेला करते थे गांव में। फिर वो गेम्स बताते हैं कि मड में रोल किया करते थे, सोल्जरिंग खेलते थे, शॉपकीपिंग खेलते थे, और ये सारे जो छोटे छोटे गेम्स थे ये हम लोगों ने मिलके इन्वेंट किए थे। क्यों? ताकि जो हमारी मम्मियाँ थी और जो दो स्लेव्स थे उनको हमें देख करके अच्छा महसूस हो, क्योंकि जितने भी विलेज में एल्डर्स थे उनमें से वही दो लोग ऐसे थे जो हमारे ऊपर कंसंट्रेट करते थे, यानी हमको खेलता हुआ देखते थे, हमारे ऊपर ध्यान देते थे। Chandu was my senior about 6 month. Chandu जो है वो Mulk Raj Anand जी से 6 महीने बड़ा था। And he always took the lead in all matters, और हमेशा कोई भी मैटर हो वो हमेशा आगे आगे रहता था। एंड I willingly followed, और मैं उसे विलिंगली यानी अपनी इच्छा से फॉलो करता था, because truly he was a genius at catching wasp bees, ठीक है, मधुमक्खी को बोलते हैं wasp, and at pressing the poison out of their tails, at tying their tiny legs to cotton thread and flying them. अब वो बता रहे हैं Mulk Raj Anand जी कि मैं उसे विलिंगली फॉलो करता था क्योंकि वो सच में जीनियस था। किसमें जीनियस था? मधुमक्खी को पकड़ने में, उसका पॉइजन निकालने में उसकी टेल से, and tying their tiny legs, और उसके टाइनी जो छोटे छोटे लेग्स होते हैं मधुमक्खी के उसको कॉटन थ्रेड से बांध करके और फिर उनको उड़ाने में। While I always got stung on the cheeks if I dared to go anywhere near the platform of the village well where these insects settled on the puddles. Puddles मतलब वही जैसे गड्ढा है, बारिश हुई उसमें पानी भर गया तो उसको हम puddles बोलते हैं, ओके, टू ड्रिंक वाटर। अब वो क्या कह रहे हैं कि वो सच में इन सारे कामों में जीनियस था, लेकिन उसी जगह अगर मैं ये सारे काम करता था तो मधुमक्खी जो है वो काट लेती थी मेरे चीक्स पे। अगर मैं कोशिश करता था कि जहाँ पे पडल्स जो विलेज वेल था, यानी जो गांव का कुआं था उसके पास जो एक गड्ढा था उसमें पानी भरा हुआ था, वहां पे अगर ये मधुमक्खियां पानी पीने के लिए नीचे भी आती थी और मैं कोशिश करता था कि मैं जाके प्लेटफॉर्म के तरफ उनको पकड़ लूं, तो मैं नहीं कर सकता था, क्योंकि जितनी बार मैं ये करता था मेरे गाल पे मधुमक्खी काट लेती थी। लेकिन उसके साथ ऐसा नहीं होता था। Chandu was very experienced in it. वो ऐसे करके बताते हैं चंदू के बारे में। When we grow up, he still seemed to me the embodiment of perfection. जब हम बड़े हुए उसके बाद भी वो मुझे, जैसे हम कहते हैं ना ये शराफत की मूर्ति बने बैठे हैं, तो मूर्ति, embodiment of perfection यानी यही कि ये परफेक्शन की मूर्ति, कि हम लोग जब बड़े हो गए उसके बाद भी चंदू मुझे परफेक्शन की मूर्ति की तरह दिखाई देता था, यानी कि epitome of perfection एक तरीके से कह लो। Okay, but he could make and fly paper kites of such delicate design and of such balance as I could never achieve. यानी चंदू जो है वो पतंग उड़ाने में भी बहुत अच्छा था। वो चाहे जितनी डेलिकेट डिजाइन की काइट हो वो उनको उड़ा लेता था और उनको बैलेंस भी कर लेता था, और इस तरीके से बैलेंस करता था जैसा Mulk Raj Anand जी कभी नहीं कर पाए। To be sure he was not so good at doing sums at school as I. अब वो क्या कह रहे हैं, हाँ लेकिन मैं इस चीज के लिए श्योर हूँ कि वो सम्स करने में उतना अच्छा नहीं था स्कूल में जितना कि मैं था। Perhaps because his father apprenticed him early to the hereditary profession of the barber's caste and sent him out hair cutting in the village, and he had no time for the home task which our school master gave us. अब वो रीजन बता रहे हैं कि वो क्यों नहीं अच्छा था। तो वो क्या बोलते हैं, मे बी कि वो इसलिए नहीं अच्छा था क्योंकि उसके जो पापा थे, अप्रेंटिस्ड का मतलब होता है किसी प्रोफेशन को कराने के लिए जो सामने वाला पर्सन है उसको छोटे छोटे अमाउंट ऑफ मनी देना, ठीक है, थोड़ा थोड़ा, जैसे उसने काम किया तो आप उसको थोड़ा सा अमाउंट ऑफ मनी दे दो just to encourage for that particular person in that particular job. Okay, उसको हम बोलते हैं अप्रेंटिस्ड। सो अप्रेंटिस्ड हिम यानी क्या बोल रहे हैं वो कि हो सकता है कि वो इसलिए नहीं अच्छा था क्योंकि उसके जो पापा थे वो उसको उनका जो हेरिडिटरी प्रोफेशन चला आ रहा था बार्बर की कास्ट का, यानी नौवा वाला, वो उसको कराने के लिए उसे थोड़े थोड़े पैसे देते थे और गांव से बाहर भेज देते थे लोगों के हेयर कट करने के लिए। तो चंदू को टाइम ही नहीं मिल पाता था कि जो हमें होमवर्क मिला है उसको चंदू कंप्लीट कर सके। शायद इसीलिए वो सम्स में मुझसे कम था, मैं ज्यादा तेज था उससे। But he was better than I at reciting poetry, that is poetry, okay, any day, for not only did he remember by rote the verses in the textbook, but he could repeat the endless pages of prose in that book so that they seemed like poetry. अब वो क्या कहना है, लेकिन सम्स में वो भले ही ना अच्छा हो, लेकिन पोएट्री रिसाइट करने में, पोएट्री को गाने में वो मुझसे बेटर था। और वो कभी भी उससे तुम सुनो पोएट्री, वो वैसा ही सुनाता था। It's not like कि सिर्फ स्कूल में उसने अच्छे से सुनाई, okay. For not only did he remember by rote the verses in the textbook, यानी कि जो टेक्स्ट बुक में पोएट्री लिखी होती थी ऐसा नहीं कि सिर्फ उसको वही याद थी, उसको तुम कोई भी प्रोज दे दो एंडलेस पेजेस का, यानी कि जिसके पेज खत्म ही ना होने आ रहे हो, बेसिकली कहने का मतलब है कि बहुत बड़ा प्रोज भी दे दो तो वो उसको ऐसे पढ़ता था जैसे कि वो पोएट्री पढ़ रहा हो। My mother resented the fact that Chandu won a scholarship at school while I had to pay fee to be taught. अच्छा, अब उनकी जो मम्मी थी वो इस चीज से थोड़ा नाराज थी कि चंदू को तो स्कॉलरशिप मिलती है लेकिन Mulk Raj Anand जी को फी पे करना पड़ता है पढ़ने के लिए।
And she constantly disordered me from playing with him, saying that Chandu was a low caste barber's son and that I ought to keep up the status of my caste and class. This is the first time जहाँ पे हमें short story में ये पता चला है इस वाली कि इसमें जो कास्ट डिफरेंस है उसकी बात करी गई है। यहाँ पे चंदू की मदर के मुंह से हमें सबसे पहले सुनने को मिलता है, and she constantly disordered me from playing with him, saying that Chandu was a low caste barber's son and that I ought to keep up the status of my caste and class. Underline this whole line. This is the first point जहाँ पे shortstory में हमें ये पता चला है कि इस shortstory में कास्ट डिफरेंस की भी बात करी जाएगी। और ये Mulk Raj Anand जी की जो मदर थी, उनकी जो सोच थी, वहां से सबसे पहले निकल के आता है। क्या कह रहे हैं Mulk Raj Anand जी कि उनकी जो मदर थी वो हमेशा अक्सर कॉन्स्टेंटली यानी कि लगातार वो उन्हें मना किया करती थी चंदू के साथ खेलने को, ये कह के कि चंदू जो है एक लो कास्ट बाबर का सन है, मतलब जो नौवा है उसका बेटा है, और तुम्हें तुम्हारा जो क्लास है और स्टेटस है उसको मेंटेन करना चाहिए, मेंटेन करना पड़ेगा, तुम अपर कास्ट के हो तो तुम लोअर कास्ट वाले के साथ मत खेलो। ओके, ये this is a very narrow mind thinking. आगे देखते हैं। But whatever innate ideas I had inherited from my forefathers, I certainly hadn't inherited any sense of superiority. क्या बोल रहे हैं, ये बहुत अच्छी लाइन थी, underline it. But whatever innate ideas I had inherited from my forefathers, I certainly had not, hadn't लिखा है बेसिकली, उसका मतलब होता है had not inherited any sense of superiority. Mulk Raj Anand ji ये कह रहे हैं लेकिन जितने भी आइडियाज या जो भी सोच मुझे मेरे फोर फादर्स ने दी है, पूर्वजों ने दी है, उस सोच में ये शामिल कहीं भी नहीं है कि मैं सुपीरियॉरिटी दिखाऊं, मैं खुद को अपर कास्ट का दिखाऊं, ऐसा कहीं भी नहीं है। अब अगर हम हिस्टोरिकल रेफरेंस में जाएं तो पुराना जो टाइम था, पुराना टाइम which means कि हम अक्सर बात करते हैं तो हम रामायण, महाभारत इन सब का एग्जाम्पल देते हैं। तो अगर हम रामायण की ही बात करें तो रामायण में जब राम जी वनवास पे जाते हैं और वो ऋषि मुनि के पास जाते हैं एक बार यज्ञ कराने के लिए, I will not tell the whole story because वो बहुत बड़ा हो जाएगा फिर, मतलब बहुत बड़ी हो जाएगी स्टोरी। तो वहां पे एक लोअर कास्ट पर्सन होता है जो कि नीचे बैठ रहा होता है, तो जो ऋषि मुनि होता है ना वो खुद उसको बुलाते हैं, अपने बगल में उसका मैट बिछवाते हैं और अपने बगल में बैठाते हैं।
था तो वो भी लोअर कास्ट का ना, और ऋषि मुनि तो उस वक्त, ऋषि मुनि की तो कितनी बड़ी पोजीशन होती थी उस वक्त, राइट। तो उन्होंने यहाँ पे यही वो रेफरेंस देना चाह रहे हैं कि जब उस टाइम पे नहीं हुआ तो हम अभी क्यों कर रहे हैं। हमारे फोर फादर्स ने ये कहीं भी नहीं कहा है कि हम सुपीरियर हैं तो हम अपर कास्ट के हैं तो हम सुपीरियॉरिटी दिखाएं। No, everyone is equal, caste doesn't matter. यहाँ पे वो ये चीज बोलना चाह रहे हैं, तभी वो ये लाइन लिखते हैं। This was a very good line. Indeed I was always rather ashamed of the red caste mark which my mother put on my forehead every morning and of the formalized pattern of uchkin, the tight cotton trouser, the gold worked shoes and the silk turban in which I dressed. अब Mulk Raj Anand जी क्या कह रहे हैं, हाँ ये सच है, I always rather ashamed of the red caste mark which my mother put on my forehead every morning. हाँ ये सच है कि जो मेरी मम्मी सुबह सुबह रेड कास्ट मार्क लगाती है ना, बेसिकली यहाँ पे रेड कास्ट मार्क का क्या मतलब है पता है, टीके से है, ठीक है। पहले के टाइम पे होता था ये कि जब पूजा करते थे तो बेसिकली ये पता चले कि हाँ हम अपर कास्ट के हैं, हम अपर कास्ट से बिलोंग करते हैं, इसलिए भी टीका लगाया जाता था लोगों को, ताकि दूर से देख के रिकॉग्नाइज किया जा सके कि हाँ ये अपर कास्ट का है क्योंकि इसने टीका लगाया हुआ है। क्योंकि उस टाइम पे लोअर कास्ट लोगों को मंदिर वगैरह में जाने की परमिशन नहीं होती थी, which means कि ऑब्वियसली बात है जब वो मंदिर में नहीं जाएंगे तो उनको टीका कहाँ से लगेगा। तो यहाँ पे Mulk Raj Anand जी वही कह रहे हैं कि मुझे शर्म आती थी वो जो एक रेड कास्ट मार्क लगा दिया था ना उस चीज से। देखो ऑफेंड मत होना आप लोग, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने रेड कास्ट मार्क का जो यूज किया है, that doesn't mean कि टीका लगाना is bad, but वो टीका आप किस सोच से लगा के बाहर जा रहे हो वो मैटर करता है। और यहाँ पे Mulk Raj Anand जी यही दिखा रहे हैं कि उस टाइम पे क्योंकि अनटचेबिलिटी और ये सब चल रहा था, इस वजह से बहुत ज्यादा, मतलब बहुत ज्यादा maximum amount of houses are there जिनमें इस सोच से टीका लगा के भेजा जाता था बाहर कि हाँ ये this will recognise कि हम अपर कास्ट से हैं। तो this is not good. टीके का ये पर्पस थोड़े है कि हम ये दिखाएं कि हम अपर कास्ट से हैं कि हम लोअर कास्ट से हैं, उसका अपना एक साइंटिफिक सिग्निफिकेंस है। तो यहाँ पे उस चीज की बात हो रही है। आगे वो क्या कह रहे हैं, and of the formalized pattern of the uchkin, the tight cotton trousers and the gold work shoes and the silk turban in which I dressed. मतलब वो पूरा ड्रेस का अपना वो देते हैं कि ऐसे जो हमें ड्रेस किया कराया जाता था वो भी मुझे अनकंफर्टेबल लगता था certain times. And I longed for the right to wear All spectacular conglomeration of clothes which Chandu wore. यहाँ पे वो क्या कह रहे हैं कि और मैं बहुत लंबे वक्त से इस चीज का इंतजार कर रहा था कि मुझे भी परमिशन मिले कि मैं वो सारे कपड़े पहन सकूं जो जैसे चंदू पहनता है, यानी डिफरेंट डिफरेंट क्लोथ्स मैं भी पहन सकूं। ठीक है, ये जो लिखा हुआ है यहाँ पे कॉन्ग्लोमरेशन, इसका मतलब होता है a group of many different things that has been brought together, यानी कि वही कि जैसे चंदू जो है वो अलग अलग कपड़े पहनता है, मैं भी उस तरीके से अलग अलग कपड़े पहन सकूं। यहाँ पे दिखा रहे हैं कि उस टाइम पे कपड़ों को भी कास्ट में डिवाइड कर दिया गया था। कपड़े तो clothes are non living thing, but हमने उनको भी कास्ट में डिवाइड कर दिया गया था कि हाँ ये अपर कास्ट के हैं तो ये यही कपड़े पहनेंगे, ये लोअर कास्ट के हैं तो ये यही कपड़े पहनेंगे। तो यहाँ पे Mulk Raj Anand जी यही दिखा रहे हैं कि मैं ऊब चुका था इन सब चीजों से, मुझे भी नए नए कपड़े ट्राई करने थे, मुझे भी मन करता था कि मैं वैसे ही कपड़े पहनूं अलग अलग जैसा चंदू पहन रहा है इस टाइम पे, because अब वो बड़े हो चुके हैं ना। ऊपर उन्होंने लिखा था ना, when we grow up he still seem to me the embodiment of perfection. तो ये अब बड़े होने की बात हो रही है कि अब ये बड़े हो चुके हैं। आगे क्या कह रहे हैं, A pair of khaki shorts which the retired Subedar had given him. अब वो क्या पहनता था चंदू? खाकी के शॉर्ट्स पहनता था जो कि एक रिटायर्ड सूबेदार ने उसको दिए थे विलेज के ही। A frayed black velvet waistcoat. Frayed का मतलब हुआ कि कभी कभी देखा होगा कि एंड में यहाँ पे जैसे टी शर्ट का एंड है तो एंड में ऐसे थोड़े थोड़े धागे निकले रहते हैं, उसी को बोलते हैं फ्रेड। ठीक है, तो जो उसका ब्लैक वेस्ट कोट था जो पहनता था उसमें धागे निकले हुए थे थोड़े से, जिसको आज हम फैशन बोलने लगे हैं। Decorated all over with shell buttons, और वो पूरा शेल बटन से डेकोरेटेड था हर जगह। And a round felt cap which had once belonged to Lala Hukum Chand, the lawyer of our village. और जो लाला हुकुम चंद थे उनकी जो कैप थी राउंड कैप, वो उन्होंने चंदू को दे दी होती है, तो चंदू उसको भी पहने रहता है। और लाला हुकुम चंद गांव के लॉयर थे। कौन थे? गांव के लॉयर थे। सूबेदार को सर्कल करिए पहले फर्स्ट लाइन में जो लिखा था, और फिर उसके बाद लाला हुकुम चंद को सर्कल करिए। This is the second character जिनके बारे में हमें पता लगता है, not second but you can say third also, because कहीं ना कहीं अगर स्टोरी को पढ़ते हुए हम देखें तो Mulk Raj Anand जी ने स्टोरी नरेट करते करते खुद को भी एज अ कैरेक्टर रखा है। ओके, खुद को भी एज अ कैरेक्टर रखा है।
तो नरेटर कह सकते हैं उनको या हम कैरेक्टर भी कह सकते हैं, but I think narrator will be more appropriate because story उन्होंने ही नरेट की है, that's why. तो लाला हुकुम चंद जो है ये भी एक कैरेक्टर है। And I envied Chandu the freedom of movement which he enjoyed after his father died of plague. उस टाइम पे प्लेग महामारी की तरह फैला हुआ था, तो चंदू के जो फादर होते हैं उनकी प्लेग से डेथ हो जाती है। और Mulk Raj Anand जी यही कह रहे हैं कि मैं चंदू को देखता था कि चंदू जो है अपने, Mulk Raj Anand जी यही कह रहे हैं कि मैं चंदू को देखता था कि चंदू अपने फादर के डेथ के बाद कितना अपने जो उसको जो फ्रीडम मिला है वो कितने अच्छे से इंजॉय कर रहा है, उस फ्रीडम को जी रहा है। मैं वो देखता था, ऑब्जर्व करता था। For then he would do the round of shaving, not saving but shaving, okay, shaving and hair cutting at the houses of the high caste notables in the morning. और जब से उसके फादर की डेथ हुई थी उसके बाद से वही जो है सुबह जा करके जो हाई कास्ट नोटेबल्स होते थे उनके घर में हेयर कटिंग और शेविंग करता था उन लोगों की। Bath in dress and then steal a ride to town 6 miles away on the footrest of the closed carriage in which Lala Hukum Chand traveled to town. और फिर यहाँ अपने गांव में सुबह सबको सर्विस देने के बाद वो नहाता था, ड्रेसअप होता था और उसके बाद टाउन के लिए निकल जाता था जो कि उसके विलेज से 6 माइल्स की दूरी पे था। और वो जाता कैसे था, पैदल तो जाएगा नहीं, तो उस समय लाला हुकुम चंद लॉयर थे ना, तो वो टाउन जाया करते थे। तो उनका जो कैरिएज था उसके फुट रेस्ट पे बैठ के, यानी जहाँ हम पैर रखते हैं वहां पे बैठ के वो उनके साथ टाउन चला जाता था। टाउन में भी वो सेम सर्विसेज देता था लोगों को। But Chandu was kind to me, लेकिन जो चंदू था वो मेरे लिए बहुत काइंड था। किसके लिए? टू मी, यानी Mulk Raj Anand जी अपने लिए कह रहे हैं कि चंदू मेरे लिए बहुत काइंड था। He knew that I was seldom taken to town and that I had to trudge 3 weary miles to a secondary school in the big village of Jodiala with the fear of God in my heart. While he had been completely absolved from the ordeal of being flogged by Curl Master as he had left school after his father's death. क्या कह रहे हैं? He knew that I was seldom taken to town and that I had to trudge 3 weary miles to a secondary school in the big village of Jodiala.
उसको ये पता था, ही न्यू, यानी कि चंदू को ये पता था कि मुझे भी टाउन जाना पड़ेगा पढ़ने के लिए, क्योंकि उनका जो स्कूल था वो उनके विलेज से 3 माइल्स की दूरी पे था और विलेज ऑफ जोधियाला एक बड़ा सा विलेज था, उस विलेज में उनका स्कूल था। तो अपने विलेज से उस विलेज तक उनको जाने में थोड़ा वक्त लगता था। With the fear of God in my heart, और उस वक्त मुझे डर भी लगता रहता था because उनको अकेले जाना पड़ता था ना, उनके साथ कोई था तो था नहीं। जैसे चंदू जो है वो लाला हुकुम चंद के साथ बैठ करके निकल जाता था। आगे क्या कह रहे हैं देखते हैं। While he had been completely absolved from the ordeal of being flogged by curled master. अब यहाँ पे समझ में आया कि आखिर उनको डर क्यों लगता था। Basically that was not the reason कि उनको अकेले जाना पड़ता था इसलिए डर लगता था, उनको इसलिए लगता था क्योंकि उन्हें मास्टर को फेस करना पड़ेगा। देखो आगे यही तो कह रहे हैं कि लेकिन जो चंदू था वो कंप्लीटली इस चीज से छुट्टी पा गया था, इसलिए क्योंकि जो मास्टर थे, जो उनके कर्ल मास्टर थे, जो उनके स्ट्रिक्ट मास्टर थे, चंदू को उनको फेस नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि फादर के डेथ के बाद चंदू ने स्कूल जाना छोड़ दिया होता है, तो वो इसीलिए डर रहे होते हैं, ठीक है। उनको डर भी रहता है मन में कि मुझे स्कूल पहुंचना है जल्दी से, वरना वहां पे मास्टर हैं वो डांटेंगे, फ्लॉज्ड मतलब वो पनिश करेंगे। As he had left school after his father's death, वो चंदू जो है उसने छोड़ दिया होता है स्कूल, तो उसको इस चीज का डर नहीं होता है, वो इस चीज से बच चुका होता है। So he always brought me some gift or other from the town, a paint brush or gold ink or white chalk or a double edged pen knife to sharpen pencils. अब this was the reason जो उन्होंने स्टार्टिंग में चंदू को काइंड बोला कि मतलब चंदू मेरे लिए काइंड था। क्यों काइंड था? क्योंकि ये तो दूसरे गांव पढ़ने चले जाते थे, टाउन कौन जाता था? चंदू। तो चंदू क्या करता था कि इनके लिए टाउन से paint brush, gold ink, white chalk, यानी कुछ ना कुछ खरीद करके ले आता था जो वो पैसे कमाता था उससे। And he would entertain me with long merry descriptions of the variety of things he saw in the bazaars of civilization. Bazaars of civilization यानी कि वो बसा हुआ था ना टाउन, वो टाउन जो था वो पूरा डेवलप था, तो वहां पे जो भी बाजार होते थे, जो भी चीजें वो देखता था, उसका डिस्क्रिप्शन आ करके वो इनको देता था, यानी कि सुनाता था। चंदू Mulk Raj Anand जी को उसका पूरा डिस्क्रिप्शन अच्छे से सुनाता था, एक्टिंग कर करके बताता था। He was particularly detailed in his description of the wonderful English styles in clothes which he saw the sahibs and the lawyers, the chaprasis and the policeman wearing at the district court.
Where he had to wait for the journey home at the back of Lala Hukumchand's phaeton. यानी कि लाला हुकुमचंद का जो कैरियज था उसी में तो बैठ करके जाता था और उसी में बैठ के वापस आता था। तो अपना काम करने के बाद वो वहीं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में बैठ के उनका वेट करता था लाला हुकुमचंद का कि निकले तो फिर हम घर को चले। तो उस वक्त जो वहाँ पे चपरासी, लॉयर साहिब्स हुआ करते थे, उनके जो इंग्लिश स्टाइल क्लोथ थे ना, उसको देख करके वो बहुत ज़्यादा उसको अच्छा फील होता था और उसका वो बहुत अच्छे से डिस्क्रिप्शन देता था किसको, Mulk Raj Anand जी को, गांव वापस लौट करके। उस टाइम पे क्योंकि इंग्लिश रेजिमेंट का यहाँ पे पावर था तो वही लोग कोर्ट में होते भी थे। And once or twice he expressed to me a secret wish he had to steal some money from the picture where his mother kept the emoluments of his personal skills to buy himself a rig out like that of a Kalan Khan. Kalan Khan को सर्कल करिए, the dentist. Kalan Khan dentist होते हैं एक टाउन में। तो अब क्या होता है, एक या दो बार चंदू ने Mulk Raj Anand जी से अपनी एक विश बताई होती है, एंड that wish was कि वो अपने मम्मी के, पहले क्या होता था गुल्लक नहीं होते थे, तो पहले के लोग ना छोटी सी मटकी में अपने सारे पैसे रखते थे, if you know. तो उसकी मम्मी, चंदू की मम्मी, उसी मटके में अपने पैसे जो भी उन्होंने अपनी स्किल से कमाए होते हैं उसी को बोलते हैं इमोल्यूमेंट्स, उसी को कहते हैं, उसी पैसों को जो आपने अपनी स्किल से कमाए हो। तो बेसिकली साइनोनिम है ये। तो उनको वो मटके में रखती हैं, तो चंदू यही विश अपनी, यही सीक्रेट विश अपनी Mulk Raj Anand जी से बताता है कि मैं सोचता हूँ कि वो पैसे मैं चुरा लूँ और उससे मैं वैसा ही रिग आउट यानी वैसा ही कपड़े लूँगा जैसा कि कलन खान पहनता है, जो कि डेंटिस्ट है। Who he said performed miracles in the town, fitting people with rows of teeth and new eyes. अच्छा, अब वो बताता है कि कलन खान है कौन। कलन खान जो है वो कहता है कि डेंटिस्ट है और वो जो है जादू करता है लोगों के दांत लगा करके, ठीक है, लोगों के दांत जो है वो लगा करके और आंखें जो है वो सही करके बेसिकली। तो यहाँ पे डेंटिस्ट को ही आई उसमें भी जोड़ दिया गया है, ठीक है, बल्कि दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। बट एट that time उतना देखो, Mulk Raj Anand जी उस टाइम गांव के थे ना, और चंदू भी गांव का था, तो उतना क्लियर नॉलेज थोड़ा ना था उसके पास, वो उतना पढ़ा लिखा तो था नहीं कि वो हर एक चीज़ अलग अलग बताए। सो यहाँ पे वो थोड़ा सम अप हो जाता है और यहाँ से यही पता लगता है कि चंदू के पास इतनी नॉलेज नहीं है। Okay, he described to me the appearance of Kalan Khan. फिर वो कलन खान का अपीयरेंस Mulk Raj Anand जी को डिस्क्राइब करता है। A young man with hair parted on one side, एक साइड उनके हेयर पार्टेड होते हैं।
And dressed in a starched shirt with a ivory collar, cream या shiny collar, and bow tie, a black coat and striped trousers and a wonderful rubber coat and pumps. ये पूरा उनका वो है अपीयरेंस है किसका, कलन खान का, और सेम ऐसा ही अपीयरेंस चंदू को चाहिए होता है। And he recounted to me the skill with which this magician unpacked an Angrezi leather handbag and flourished his shining steel instruments. तो ऑब्वियसली वाले डेंटिस्ट हैं तो उनके पास उनके इंस्ट्रूमेंट थे, तो वो पूरा एक्टिंग करके दिखाता है कि किस तरीके से वो अपना लेदर बैग खोलते हैं जिसमें इंस्ट्रूमेंट रखा होता है और वो अपने इंस्ट्रूमेंट्स को बाहर निकालते हैं, तो पूरा उसकी एक्टिंग कर दिखाता है। एक चीज जो पॉइंट आउट करने वाली है, यहाँ पे क्या लिखा है, अंग्रेजी लेदर हैंडबैग। तो यहाँ पे जो अंग्रेजी वर्ड है, यहाँ पे वो इंग्लिश भी लिख सकते थे, but why Mulk Raj Anand had written Hindi word है, उन्होंने अंग्रेजी क्यों लिखा है? Just to give an emphasize कि उस टाइम पे इंग्लिश कम्युनिटी और इंग्लिश के जो गुड्स होते थे उनका कितना ज़्यादा पावर था या उतना उनका कितना ज़्यादा डोमिनेंस था इंडिया में। इस चीज़ को दिखाने के लिए कि वो जो हैंडबैग था वो यहाँ का बना हुआ नहीं था, या वो खादी का नहीं था, या वो किसी और चीज़ मटेरियल का नहीं था, वो अंग्रेजी लेदर से बना हुआ था। एम्फसाइज करने के लिए यहाँ पे अंग्रेजी वर्ड का यूज हुआ है। Then he asked my advice on the question of whether as a barber educated to the fifth primary class he would not look more dignified if he too wore a dress in the style of Dr. Kalan Khan, for though I am not a highly educated doctor, he said. अब वो क्या करता है चंदू, वो मुल्क राज आनंद जी से एडवाइस लेता है और उनसे ये क्वेश्चन करता है एडवाइस लेने के लिए। उनसे ये पूछता है कि क्या फिफ्थ प्राइमरी क्लास तक पढ़े होने के बाद मेरे ऊपर ये डिग्निफाई यानी ये सूट करेगा कि मैं डॉक्टर कलन खान की तरह ड्रेस करूं? अब वो ऐसा क्यों बोलता है? फिर वो आगे एक स्टेटमेंट बोलता है, for though I am not a highly educated doctor, क्योंकि मैं कोई हाईली एजुकेटेड डॉक्टर नहीं हूँ, मैंने तो सिर्फ फिफ्थ क्लास तक ही पढ़ाई की है, तो क्या ये मेरे ऊपर सूट करेगा कि मैं इस तरीके से ड्रेसअप हो जाऊं? I learned how to treat pimples, boils and cuts on people's bodies from my father, who learned from his father before him. अब क्योंकि ये हेरिडिटरी प्रोफेशन होता है, नहीं बहुत टाइम से उसके घर में चलता आ रहा होता है, चंदू के घर में बार्बर वाला, तो वो यही कहता है कि मैं कोई बहुत हाईली एजुकेटेड डॉक्टर नहीं हूँ, मैं सिर्फ फिफ्थ क्लास तक पढ़ा हूँ और मुझे लोगों की बॉडी में जो पिंपल और बॉइल्स हो जाते हैं, बॉइल्स बेसिकली आपको दिख रहा होगा ऐसे दिखते हैं बॉइल्स, ठीक है, पिंपल का कह लो बिगड़ा हुआ रूप, ठीक है, बॉइल्स और जो कट्स हो जाते हैं उनको ट्रीट करना मुझे आता है, वो मैंने अपने फादर से सीखा है और मेरे फादर ने अपने फादर से सीखा था। I I agreed with his project and encouraged him with the enthusiasm I felt for everything that my hero thought or did. ठीक है, अब वो Mulk Raj Anand जी कह रहे हैं कि मैं उसके साथ एग्री हो जाता हूँ और मैं उसको इंकरेज करता हूँ अपने पूरे इंथुसियाज्म के साथ, क्योंकि जो चंदू होता है वो Mulk Raj Anand जी का क्या होता है, हीरो होता है ना। Mulk Raj Anand जी ने तो पहले ही बताया कि मैं उसको as a perfection, epitome of perfection देखता हूँ। तो वही वो कह रहे हैं कि मेरा हीरो जो भी कहता है मैं उसको महसूस करता हूँ और उसके बाद उस पर एग्री करके उसको इंकरेज करता हूँ पूरे इंथुसियाज्म के साथ। One day I was thrilled to find Chandu at the door of my house in the morning. एक दिन क्या होता है, चंदू सुबह सुबह एकदम स्टार्टिंग में ही सुबह सुबह उनके घर पे आ जाता है। तो वो उसको देख करके चौंक जाते हैं कि अरे ये इतना सुबह क्या कर रहा है मेरे घर पे। He was dressed up in a white turban, a white rubber coat, a little too big from him, but nevertheless very splendid. A pair of pumps in which I could see my face reflected in a clear silhouette. Silhouette का मतलब होता है बेसिकली कि अपनी परछाई किसी लाइट बैकग्राउंड में एकदम क्लियरली देख पाना, ठीक है, उसको बोलते हैं। तो वो यही बता रहा है कि अब जब चंदू, मैं दरवाज़ा खोलता हूँ, मैं चंदू को देखता हूँ, तो चंदू जो है वाइट टर्बन में ड्रेस होता है, ड्रेसअप होता है, रबर कोट पहना होता है जो कि उससे बड़ा होता है साइज में, लेकिन वो अच्छा दिख रहा होता है। अ पेयर ऑफ पंप, और पंप पहने होते हैं जिसमें मैं अपने आप को एकदम क्लियरली देख पा रहा होता हूँ अपनी परछाई। And he had a leather, wait a minute, and he had a leather bag in his hand. He was setting off on his round and had come to show grand. He looked in his new rig out. ठीक है, अब बेसिकली उसके हाथ में एक लेदर बैग होता है जिसको वो बार बार सेट कर रहा होता है, और वो Mulk Raj Anand जी को ये दिखाने के लिए आया होता है कि वो उस गेटअप में, वो अटायर को पहन करके कैसा लग रहा है। Marvellous, I said, marvellous. अब वो Mulk Raj Anand कहते हैं बहुत अच्छे लग रहे हो तुम, मार्वलेस लग रहे हो। And the rushed off towards the house of the landlord whom he shaved every morning, myself following him admiringly behind. अब वो जब Mulk Raj Anand जी उसकी तारीफ कर देते हैं तो वो भागते हुए लैंडलॉर्ड के घर में जाता है जिनकी वो सुबह सुबह दाढ़ी बनाता है, शेव करता है। Mulk Raj Anand जी ये बहुत एडमायरिंगली उसको फॉलो करते हैं, यानी ये भी उसके पीछे पीछे लैंडलॉर्ड के घर तक जाते हैं। There were not many people in the street at this time, और इस वक्त बहुत लोग नहीं होते हैं रोड पे क्योंकि सुबह सुबह का वक्त है। So I alone witness the glory of Chandu, तो इसीलिए सिर्फ मैंने ही चंदू की जो ग्लोरी होती है, यानी चंदू की जो खुशी होती है उसके चेहरे पे, वो मैंने ही देखी होती है।
Dressed up as a doctor, except of course that he himself seemed rather self-conscious as he stirred up the street, carefully avoiding the taint of cow dung cakes which the village women stuck to wall and dirty water flowed through the drains. अब वो क्या बोल रहे हैं कि जो चंदू की ग्लोरी होती है वो सिर्फ मैंने ही विटनेस की होती है, और वो जो डॉक्टर की तरह उसने गेटअप लिया होता है उसमें वो बहुत अच्छा लग रहा होता है, लेकिन ये चंदू जो है वो थोड़ा सेल्फ कॉन्शियस दिखता है। एक इंसान होता है जो कपड़े पहन के फ्रीली चल रहा है, नहीं, चंदू जो है थोड़ा सेल्फ कॉन्शियस दिखता है। और जो काउ डंग केक्स बना रखे होते हैं, यानी बेसिकली जो गांव में कंडे बने होते हैं ना, कंडे पत्ते होते हैं दीवार पे, तो उनसे बच बच के और जो ड्रेन वाटर होता है उनसे बच बच के चंदू चलता रहता है कि कहीं उसके कपड़े पे डेंट ना लग जाए, कहीं कोई निशान ना लग जाए, गंदा ना हो जाए उसका कपड़ा। सी यहाँ पे ये फील है कि जो इंसान बचपन से सिर्फ एक बोरे का कपड़ा पहन रहा हो, उसको जब पूरा इतना अच्छा कपड़ा मिले पहनने को फर्स्ट टाइम, तो वो फील कैसी होगी? वो नहीं चाहेगा ना कि ये गंदा हो। जैसे बचपन में आपने देखा होगा कि आप छोटे बच्चों को कपड़ा ला करके दो तो बहुत कॉन्शियस हो जाते हैं कि उनका कपड़ा गंदा ना हो जाए कहीं से, बहुत एकदम अदा दिखा दिखा करके चलते हैं और वैसा वाला। यहाँ पे वही सीन है, चंदू को फर्स्ट टाइम ऐसा कपड़ा मिला होता है पहनने को, राइट? तो इसीलिए वो थोड़ा कॉन्शियस हो जाता है इन सारी चीज़ों का। But as we entered the home of the landlord we met Devi. और पर जैसे ही वो दोनों इंटर करते हैं लैंडलॉर्ड के घर में, उनको देवी मिलता है, circle Devi. The landlord's little son, Devi कौन होता है? लैंडलॉर्ड का छोटा बेटा, who clapped his hands with joy and shouted to announce the coming of Chandu the barber in a beautiful heroic dress like that of a Padre Sahib of the mission school. अब जो उनका बेटा होता है वो बहुत खुश होता है चंदू को देख करके, और वो ताली बजाता है और जोर से चिल्ला के बताता है कि देखो चंदू आया है बाबर, जो कि बहुत अच्छी सी ड्रेस उसने पहन रखी है और वो एकदम मिशन स्कूल के पादरे साहिब की तरह लग रहा है। पादरे साहिब को सर्कल करिए। All these are side characters. अभी तक कौन कौन मेन कैरेक्टर है? नरेटर खुद, चंदू, ठीक है, Lala Hukum Singh, and the third one this landlord, ठीक है, sorry the fourth one this landlord. ये चार अभी मेन कैरेक्टर्स आए हैं, बाकी पादरे साहेब और सूबेदार ये सब साइड कैरेक्टर्स हैं। एक और चीज जो इस लाइन से हमें देखने मिली, that is, see landlord obviously upper caste, ठीक है, चंदू लोअर कास्ट, लेकिन जो उनका बेटा होता है देवी, वो उतने ही इंथुसियाज्म के साथ उतना ही खुश होके चंदू से मिलता है।
What does this shows? कि बच्चों के अंदर ये सब नहीं होता है, बच्चों के अंदर ये सारी चीज बड़े ही डालते हैं कि ये छोटे जात के हैं, ये बड़े जात के हैं, इनके साथ ऐसे बिहेव करो, उनके साथ वैसे बिहेव करो। ये सब हम ऊपर से लेके नहीं आए हैं, भगवान ने हमें ये सब नहीं दिया, ये सब हम यहीं आप करके सीखते हैं, ये सब हमें हमारे बड़े ही सिखाते हैं, हम देख करके सीखते हैं, ठीक है। इससे हमें ये भी पता लग रहा है इस लाइन से। Ram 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 said Bijay Chand the burly landlord. Bijay Chand को सर्कल करिए, लैंडलॉर्ड का क्या नाम होता है? Bijay Chand. Burly landlord, burly मतलब स्ट्रॉन्ग, यानी कि उनकी जो कद काठी होती है वो मतलब पर्सनैलिटी वो अच्छी होती है। Okay, touching the sacred thread which hung over his ears since he had just been to the lavatory. Touching the sacred thread which hung over his ears since he had just been to the lavatory. अब वो राम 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 क्यों बोलते हैं? क्योंकि बेसिकली जो जनेऊधारी लोग होते हैं, जिन्होंने जनेऊ पहन रखी होती है, जब वो टॉयलेट जाते हैं तो अपनी जनेऊ को लपेट लेते हैं कान में। तो विजय चंद जो होते हैं वो अपनी जनेऊ को ही छूते हुए बोल रहे होते हैं राम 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 राम। क्यों? क्योंकि वो लेबोरेटरी मतलब टॉयलेट, वो टॉयलेट से बाहर निकल रहे होते हैं, इस वजह से। The son of a pig, अब वो जैसे ही चंदू को देखते हैं क्या बोलते हैं? The son of a pig, abuse करते हैं। फिर क्या कहते हैं? He is bringing a leather bag of cow hide into our house, a coat of the marrow of I don't know some other animals and those evil black Angrezi shoes. Get out, get out, you son of a Devi. Basically ये डेविल लिखा हुआ है, ठीक है, अबे देवी उन्होंने मेंशन कर दिया है। You will defile my religion. अब वो क्या बोलते हैं, जैसे ही वो चंदू को देखते हैं उनकी तो हवा उड़ जाती है। क्यों? वो क्या बोलते हैं कि तुम ये लेदर बैग हमारे घर में लेके आ रहे हो जो कि गाय की खाल से बना हुआ है, ठीक है। उस टाइम गाय जो है वो माता हुआ होती थी, इनफैक्ट आज भी होती हैं, बट हाँ इस चीज़ को हम हटा देते हैं कि गाय हमारी माता तो होती हैं, लेकिन उन्हीं माता के लिए हम प्लास्टिक बैग बाहर फेंक देते हैं, पेपर बैग बाहर फेंक देते हैं, कूड़ा कचरा बाहर फेंक देते हैं, सड़ा हुआ खाना, तब वो हमारी माता नहीं होती हैं। अगर घर में खाना सड़ गया है तो वो गाय को दे आओ बाहर जा करके, तब वो माता थोड़ी हुई, वो माता तभी तक होती हैं। अगर वो लेदर बैग में दिख गई तो, मतलब उनकी खाल से अगर लेदर बैग बन गया फिर वो अपराध हो जाता है। जो हम खुद रोज करते हैं उनके लिए जो ज्यादा उनके लिए हार्मफुल होता है वो लोगों को नहीं दिखाई पड़ता है। Okay, अब yes, exceptions are everywhere. So यहाँ पे वो यही बोलते हैं कि ये जो कोट है ये पता नहीं, ये भी पता नहीं किसकी खाल का बना होगा और तुम ये सब लेकर के मेरे घर में आ रहे हो। फिर वो उसको अब्यूज करते हैं और बोलते हैं तुमने मेरा धर्म भ्रष्ट कर दिया, you will defy my religion, तुम मेरा धर्म भ्रष्ट करा दोगे। I suppose you have no fear of anyone now that your father is dead. मुझे लगता है कि अब तुम्हें किसी भी चीज का या किसी भी पर्सन से कोई डर नहीं रह गया है जब से तुम्हारे फादर की डेथ हुई है, जब से तुम्हारे पापा खत्म हुए हैं। But I am wearing the cloth of a doctor Jagirdar Sahib, said Chandu. Chandu ने बोला लेकिन मैं तो डॉक्टर का कपड़ा पहना हूँ। ठीक है, अब वो ऐसे क्यों बोल रहा है कि मैं तो डॉक्टर का कपड़ा पहना हूँ? Because उसका कहने का मतलब है कि आप भी तो जाते हो ना डॉक्टर के पास जब आप बीमार पड़ते हो, तब तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, और मैंने कपड़ा पहन लिया है तो आपको प्रॉब्लम हो रही है just because he was of lower caste. तो यहाँ पे उस टोन से इसने ये बोला होता है चंदू ने। Okay, go away you swine, swine मतलब पिग होता है, अब्यूज करते हैं वो। Go away and wear clothes befitting your low status as a barber and don't let me see you practicing any of your new fangled notions or else I will have you flogged. क्या बोलते हैं, जाओ, अब्यूज करते हैं और चंदू से कहते हैं जाओ जाओ जाके वो कपड़े पहनो जो तुम्हारे लोअर स्टेटस को सूट करे, और अगर अब मैंने तुम्हें देख लिया कि कोई भी न्यू फैंगल्ड नेशन यानी कोई भी न्यू थॉट, न्यू तरह का आइडिया तुम्हारे मन में आया है और तुम उसे प्रैक्टिस कर रहे हो, तो फिर मैं तुम्हें पनिश करूंगा। ठीक है। But Raj Vijay Chand Saheb, Chandu appeal, आप चंदू अपील करता है कि लेकिन विजय चंद जी का पूरा नाम क्या होता है, राज विजय चंद साहेब, सर्कल कर लीजिए। गेट अवे, वो कुछ बोलने ही जा रहा होता है तब तक लैंडलॉर्ड जो है वो चिल्ला के क्या कहते हैं, get away, get away you useless one, the landlord shouted. Don't come any nearer, पास में मत आना, और we will have to treat the whole house with the sacred cow dung to purify it, वरना हमें पूरे घर में गोबर से लिपाई करनी पड़ेगी। क्यों? तो टू प्यूरिफाई it, उसको प्यूरिफाई करने के लिए। ठीक है, बेसिकली ये जो हो गया काउ डंक और गंगा जल, ये सब प्योर माना जाता था उस टाइम पे, आज भी माना जाता है। ठीक है। चंदू रिटर्न, चंदू वापस आ जाता है। His face was flushed, उसका जो फेस होता है वो एकदम उतर चुका होता है, उतरा हुआ जो फेस होता है उसके लिए flushed as an adjective use किया गया है। He was completely taken aback, वो बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है मन से। He did not look at me because of the shame he felt at being insulted before Thanuram, the Sahukar village, who kept a grocer store at the corner of the lane. उसी लेन के कॉर्नर पे एक ग्रोसर स्टोर होता है, उसका जो मालिक होता है वो साहूकार होता है विलेज का, उसका नाम होता है थनुराम, सर्कल it. वो उसके सामने उसकी इंसल्ट कर दी जाती है, चंदू की इंसल्ट कर दी जाती है लैंडलॉर्ड के द्वारा, और इसीलिए वो बहुत अशेम्ड हो जाता है, बहुत शर्मा जाता है और Mulk Raj Anand ji की तरफ भी वो मुंह उठा करके नहीं देखता है। Okay, so this is the point जहाँ पे पार्ट 1 एंड होता है। अब आगे की स्टोरी हम पार्ट 2 से पढ़ेंगे। ओके।